Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो यहाँ पे हम india after independence जो कि NITIN SANGWAN SIR के notes हैं उन्हें कंटिन्यू करते हुए आज इसका लेक्चर नंबर 6 आपके सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। I hope आपने पुराने पार्ट्स को देख लिया होगा because I am making it like a story. तो अगर आप पहले के पार्ट को सुन के आएंगे तो आप एक कहानी की तरह से आगे सुनते जाएंगे। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। अब इसके अंदर जो पहला टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो ये करेंगे कम्युनलिज्म और इंटीग्रेशनल इश्यूज का। तो ये कहानी हमने पुरानी जो देखी देखी, अब यहाँ पे क्या हो रहा था कि देश के अंदर सबको एक साथ करने के लिए जो रोड़े थे वो बहुत सारे थे। उनमें से जो मेन था वो ये था कम्युनलिज्म। इतनी ज़्यादा हिंदू मुसलमान की भावना देश के अंदर भर गई थी कि हमें अलग देश चाहिए और हमें ये यहाँ नहीं रहना, हमें मुसलमानों के लिए अलग चाहिए। तो ये सब भावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ गई और इन भावनाओं का बढ़ने का कारण एक था ब्रिटिशर्स की डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी। इन्होंने जो अलगाव किया, सेपरेट इलेक्टोरेट्स लेकर आए, इससे लोगों के मन में भरता गया, मनता गया, भरता गया, इनकलकेट कर दिया दिलों में उनके, ताकि वो खड़े हो जाएं और कहें कि भाई मैं इस देश से अलग हूँ। और उनका ये मकसद पूरा हुआ, यही देखने को भी मिला। भाई ये कहानी वही है, चिंगारी को आग तब मिली जब टू नेशन थ्योरी सामने आई कि अब हमको पाकिस्तान चाहिए। खैर ये बात कहने लगे कि ये पूरे सिर्फ हिंदुओं के, अ, है भारत, और ऐसी बहुत सारी बातें उड़ने लगी। अब हुआ क्या कि पार्टीशन तो हुआ, लेकिन पार्टीशन की वजह से ये जो कह सकते हैं कम्युनल बॉम्ब, ऐसा जो ये था रिलीजन्स का, ऐसा फटी दिक्कतें हुई और इसमें कह लो भाई 5 लाख जिंदगियां ये दिक्कत खा गई। ये आप कह लो इतिहास में बहुत ही बड़ी ह्यूमन ट्रेजेडीज थी। और फिर से एक बार ये डर लगा, हमारे जो धागे थे, हमारे जो, अ, पॉलिटिकल, हमारे जो सोशल धागे थे, उनको फिर से ये था कि भैया ये सब टूट ना जाए, सब अलग ना हो जाए। सबसे ज़्यादा दिक्कत बताऊं कहाँ थी? सबसे ज़्यादा दिक्कत बंगाल और बिहार में देखने को मिली थी। गांधी जी ने बहुत कोशिश की, बहुत कोशिश की, टूर्स करे, सबसे कहा, दोनों ही कम-, कम्युनिटी से कहा कि भाई देखो अलग-अलग ना हो, प्यार से रहो, हमें अलग करना चाहते हैं, साथ दो, प्लीज साथ दो, अलग ना हो। सरकार ने कहा कि भाई देखो भाई जो कर सकते हैं वो करने की कोशिश करेंगे। आर्मी को यहाँ पे सड़कों पे उतार दिया गया और नेहरू जी ने कहा कि भाई देखो, नेहरू जी ने डर दिखाया, यहाँ पे डराने के लिए बोला हम रेजिग्नेशन दे देंगे, ये बात समझ लेना, ये सब बंद कर दो जितना हो सके। खैर रिजल्ट के तौर पर सिचुएशन कंट्रोल में आ गई कुछ ही महीनों के भीतर। और माइनॉरिटी मुस्लिम्स, अब देश के अंदर तो मुस्लिम्स माइनॉरिटी में आ गए थे, तो इनको रीअश्योरेंस दिया गया कि भैया तुम शांति से रहो, परेशान ना हो, तुम्हें कुछ नहीं होने वाला है।
अब हुआ क्या कि जब जो बंदा सबको थामे बैठा था, जो महात्मा गांधी थे, उनकी हो गई मृत्यु। उनकी डेथ के बाद ये फिर से सब अलग-अलग होने लगा, दिक्कतें फिर से शुरू हो गई। इवन यहाँ पे नेहरू जी ने डिक्लेयर किया था ना गांधी जी की डेथ को, यहाँ पे अपने रेडियो पे बोला था कि the light has gone out of our lives, रोशनी है वो हमारी ज़िंदगी से चली गई है। तो ये बातें हुई कुछ। हालांकि आरएसएस के जो, अ, मेंबर्स थे उन्होंने जो गांधी जी की ये डेथ थी उसे काफ़ी सेलिब्रेट करा धूमधाम से। खैर यहाँ पे आपको पता है कि आरएसएस को 1947 में बैन कर दिया गया था और उसके बाद ये बैन लिफ्ट अप कर दिया गया 1949 में, इस कंडीशन पे कि आरएसएस जो है वो अपने आप को सिर्फ और सिर्फ कल्चरल एक्टिविटीज़ तक सीमित रखेगी और यहाँ पे पॉलिटिक्स में नहीं घुसेगी, है ना, एंड इसका एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो भी है उस हिसाब से काम करेगी। खैर कम्युनल राइट्स वो खत्म हो गए थे, बट कम्युनलिज्म नहीं खत्म हुआ था। ये आइडियोलॉजी के तौर पे कम्युनलिज्म नहीं खत्म हुआ था। हाँ, कम्युनल राइट्स जरूर खत्म हुए थे, दंगा होना बंद हो गया था। नेहरू ने काफ़ी ज़्यादा स्पीचेस दी, काफ़ी ऐसे एफर्ट्स करे, काफ़ी कदम उठाए कि भैया लोगों को यहाँ पे डिस्करेज करें ये चीज़, और even compare it with fascism, इसको फैसिज्म के साथ भी जोड़ा गया कि भैया ये कम, जो कम्युनलिज्म है फैसिज्म जैसा है, अगर आप ऐसे करोगे तो आज हमारे देश की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। इवन इन्होंने ये ऐसे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन पे बैन भी लगा दिया जो सिर्फ रिलीजन के बेसिस पे बनाई गई थी। और इसका साथ यहाँ पे नेहरू जी, जवाहरलाल नेहरू जी का साथ देने वाले थे उस समय वल्लभ भाई पटेल जी। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा साथ दिया और सपोर्ट करा गया इनके, इनको राजगोपालचारी जी के द्वारा, सी राजगोपालचारी जी के द्वारा भी इनको सपोर्ट करा गया। खैर दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज ये था rehabilitation of Hindu immigrants and refugees as fall out of communal riots in Pakistan. इसका मतलब ये कि पाकिस्तान में हुई बहुत दिक्कत, वो ये कि जो यहाँ पे हमारा वेस्ट पाकिस्तान का हिस्सा था उसमें जो हिंदूज थे उन्हें बहुत बुरी तरह से मारा जा रहा था, उनकी बहुत बुरी हालत कर दी गई थी। तो बेचारे क्या करते, मरता क्या ना करता, बेचारे भाग भाग के भाग भाग के इंडिया में वापस आ रहे थे। और एक बहुत बड़ा चैलेंज था इंडिया के लिए, ऐसे हिंदूज जो वापस आ रहे हैं इन्हें अपने पास रखना, सेटल करना, कहीं जगह देना, रिहैबिलिटेट करना, ताकि वो इन दिक्कतों से यहाँ पे, अ, छुटकारा पा सकें। आप भी जानते होंगे, आपके जानने वाले कई सारे होंगे, जैसे मेरे भी कई सारे जानने वाले हैं जो पाकिस्तान से भाग के यहाँ पे आए हैं इन राइट्स के टाइम पे। अब देखिए चैलेंज ये था, ईस्ट बंगाल ये बहुत बड़ा था as refugees continue to come for several years. अब जो ईस्ट बंगाल था हमारा हिस्सा, आप जानते हैं बंगाल को दो हिस्सों में डिवाइड करा गया, एक वेस्ट बंगाल जो हमारे में आ गया और ईस्ट बंगाल जिसे हम लोग ईस्ट पाकिस्तान के तौर पे मानने लग गए, यहाँ पे ईस्ट साइड पे वो चला गया था, आज का बांग्लादेश है।
तो हुआ क्या कि ईस्ट बंगाल से बहुत दिक्कतें थी, क्योंकि वहाँ से क्या था, बहुत सारी मात्रा में रिफ्यूजीज भाग भाग के बहुत सारे सालों तक, मतलब 1971 तक के लिए यहाँ पे भाग भाग के आने लगे, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दंगे चल रहे थे। वाइल जो रिफ्यूजीज हमारे यहाँ पे वेस्ट साइड में थे, मतलब पंजाब के एरिया में थे और उत्तर प्रदेश वगैरह के एरिया में थे, वो जो है सेटल हो गए काफ़ी, मैं कह सकती हूँ इसी तरीके से हो गए, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी ज़मीन छोड़ के जो यहाँ से गए थे मुस्लिम्स, मुस्लिम्स यहाँ रह रहे थे ना, यहाँ के मुस्लिम भी तो पाकिस्तान गए, तो यहाँ के मुस्लिम्स जो पाकिस्तान गए छोड़ छोड़ के ज़मीन, तो वो ज़मीन पड़ी हुई थी इन सारे एरियाज़ में। तो जो यहाँ वेस्ट पाकिस्तान से, पाकिस्तान से जो भी यहाँ पे आए वो चुपचाप इस ज़मीनों पे हो गए सेटल, तो इनके लिए आसान था, ठीक है। But it was not in case of Bengal. Bengal के केस में, मतलब यहाँ पे ईस्ट साइड में अगर हम बताएँ तो यहाँ पे ये हालत नहीं थी, यहाँ पे कोई ज़मीन नहीं थी, तो इस वजह से बहुत ही मुश्किल था इंडिया के लिए यहाँ से आए लोगों को रीसेटल करना। बात यहाँ पे बच्चों ये थी कि जो ईस्ट, अ, हमारा पाकिस्तान कह लो, ईस्ट बंगाल वाला साइड कह लो, इधर कह लो, तो इसमें ये प्रॉब्लम थी कि जो लोग आ रहे थे उनका यहाँ पे एक दिक्कत ये थी कि वो कहीं देश में और सेटल नहीं हो पा रहे थे, क्योंकि कुछ लिंग्विस्टिक मतलब लैंग्वेज वहाँ बंगाली वगैरह बोली जा रही है या कुछ कल्चर वहाँ पे जो फॉलो हो रहा है, वो चीज़ें वहाँ पे चाहते थे वो लोग कि हम यहीं सेटल हो जाएँ, यहीं पे हमारा जो है पुराना जो कि लैंड है, हमारी ज़मीन है, हम यहीं पे रह लेंगे। लेकिन मजबूरी क्या कर सकती है, मरता क्या ना करता, बेचारे वहाँ से फिर निकले और कुछ अर्बन और सेमी अर्बन एरियाज में वहाँ पे उन्होंने भीड़ बढ़ाई। अब जहाँ भीड़ बढ़ती है वहाँ पे आप जानते हो अपॉर्चुनिटीज़ हो जाती हैं कम, और वही भी उनके साथ भी यही हुआ, अपॉर्चुनिटीज़ कम हो गए, बेचारे बहुत ही बुरी हालत में रहने लगे और इसी तरीके से देखने लगे भाई बंगाल जो है वो नीचे की तरफ, पतन की तरफ जाने लगा, क्योंकि अब वहाँ पे जो एक तरफ एक, एक टाइम पे जो हुआ करता था, एक एकदम प्रॉस्परस बंगाल हुआ करता था, वहाँ पे सब कुछ था, सशक्त था अपने में, और वो अब बिल्कुल नीचे की तरफ जाने लगा। तो ये कुछ कहानी रही कम्युनल और इंटीग्रेशन इश्यूज़ की। इन लोगों का सबका जो आप पिक्चर्स देख सकते हैं काफ़ी साथ रहा इसमें। अब यहाँ पे आप ऊपर देखिए linguistic issues and consolidation challenge, the official language controversy. अब देखिए जैसे कि आपको ये दिखा रहा है टॉपिक, लिंग्विस्टिक का मतलब होता है लैंग्वेज के बेसिस पे, तो लैंग्वेज के बेसिस पे काफ़ी इश्यूज अब शुरू हो गए जैसे ही हुआ देश आज़ाद, और इन सबको कैसे एक साथ रखा जाए ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज था। जानते हैं कि ऑफिशियल लैंग्वेज क्या कंट्रोवर्सी रही, क्या रहा, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, यहाँ समझिएगा, आपको समझिएगा। ये बात अगर पीछे की तरफ आपको ले चलूँ नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने उस समय भाई मेन पार्टी यही थी फ्रीडम स्ट्रगल में, क्योंकि भाई जानते हैं कांग्रेस पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी उस समय, तो मेन जो है वो Indian National Congress main party थी फ्रीडम स्ट्रगल में। तो और इन्होंने यहाँ पे वादा किया था कि एक बार कंट्री आज़ाद हो जाए, एक बार हमें इंडिपेंडेंस मिल जाए, तो हर एक जो लिंग्विस्टिक ग्रुप है उसकी खुद की प्रोविंस होगी।
भाई देखो वादा तो कर दिया उठा के, क्या वादा किया समझिए, ये कहा आईएनसी ने कि एक बार देश आज़ाद हो जाए उसके बाद तुम भैया जो चाहते हो, अगर अपने लैंग्वेज के बेसिस पे चाहते हो अपनी एक प्रोविंस अलग करना तो तुम अलग कर लेना, एक अलग स्टेट हम तुमको दे देंगे। अब हुआ क्या कि हर एक जो जिनसे वादा किया वादा तो पूरा करना था। हालाँकि इंडिपेंडेंस के बाद क्या हुआ कि कांग्रेस ने कुछ इस बारे में कदम नहीं उठाए कि अपना ये जो वादा पूरा करने के लिए कांग्रेस ने कुछ नहीं करा। क्यों? क्योंकि कांग्रेस को डर लग रहा था पता चला हम इस बात को छेड़े और पार्टीशन फिर से आ जाए, फिर से जो है यहाँ पे जो है दिक्कतें शुरू हो जाएं कि अब गोला उठ जाए, बंदूक उठ जाए, अब हमें अलग चाहिए, अब हमें अलग चाहिए। इसलिए कांग्रेस ने इस बारे में चुप्पी साध ली, कुछ बात नहीं करी। अब हुआ क्या कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक डिबेट हो रही थी, उसके हिसाब से यही इशू था, इशू था लैंग्वेज का, लैंग्वेज का इशू था और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में चल रही थी डिबेट और एक कंप्रोमाइज फाइनली उसके किया गया। भाई क्या करते, बहस चल रही है, तो उस बहस में कॉम्प्रोमाइज ये किया गया कि that while Hindi would be the official language of India, Hindi क्या हो जाएगी यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज हो जाएगी इंडिया की, और इंग्लिश यहाँ पे कोर्ट्स वगैरह में, मतलब न्यायालय वगैरह में, कोर्ट्स वगैरह में यूज करी जाएगी, ठीक है, और सर्विसेज में करी जाएगी, कम्युनिकेशन में करी जाएगी, जो कि हम एक स्टेट से दूसरी स्टेट के बीच में करते हैं, ठीक है। तो ये सब होता रहेगा। ये बात फाइनली डिसाइड कर ली गई। अब यहाँ पे ये इशू तो था ही था लैंग्वेज का, है? ये एक बड़ा इशू बन गया हमारे सोशियो कल्चरल इंटीग्रेशन में कि भैया सोसाइटी में, कल्चर में, मतलब एक साथ सबको लाने में एक बहुत बड़ा जो रोड़ा अटक रहा था वो था लैंग्वेज का। लैंग्वेज अब क्या थी, एक इमोटिव इशू थी। लोग सोचते थे कि भाई देखो हमारे जो लैंग्वेज है वही हमारी कल्चरल आइडेंटिटी को प्रमोट करती है। मान लो अगर बात करें बंगाली की, तो बंगाली जो लैंग्वेज है वो दिखाती है कि भाई वो बंगाल बंगाली हैं, मुझे उनका खाना, उनका रहन सहन सब दिखाता है, समझ रहे। फिर मणिपुरी की बात कर लें अगर, तो वो दिखाते हैं मणिपुर के लोग हैं, तो उनको ऐसा लगता था लोग काफ़ी इमोशनली अटैच थे अपनी अपनी लैंग्वेज से, और उनका ये मानना था कि उनकी जो लैंग्वेज है उनकी कल्चरल आइडेंटिटी को दिखाती है। तो इस तरीके से अगर लोगों के दिमाग में पर्सपेक्टिव था, इसको हटा के किसी एक या दो लैंग्वेज को सिर्फ महत्व देना, ये एक बहुत बड़ी बात थी। लैंग्वेज के अलग अलग जो है आप कैसे चीज़ें रिपरकशन थे, है ना, जैसे कि भाई क्या इनकी चीज़ें थी, जैसे कि प्रमोशन का ऐसा था मानना कि भाई लैंग्वेज कल्चर को प्रमोट करती है, अपॉर्चुनिटीज़ को सरकार जो है गवर्नमेंट जॉब में या फिर आपका पॉलिटिकल पावर को पाने में बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी। अब यहाँ पे इशू जो लैंग्वेज का था ये एक बहुत बड़ा बन गया। In the major two issues, जो सबसे बड़े दो इश्यूज थे हमारे देश के अंदर, उसमें एक लैंग्वेज का बहुत बड़ा इशू बन गया, ठीक है। एक तो था कंट्रोवर्सी ओवर ऑफिशियल लैंग्वेज और दूसरा क्या था लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट। तो दो इशू कौन कौन से थे, एक तो ये था कि हमारा जो है ये जो लैंग्वेज, कौन सी लैंग्वेज आखिर होगी ऑफिशियल लैंग्वेज इस देश भारत की, ठीक है। सबसे बड़ा इशू क्या था, यहाँ पे दो इश्यूज थे। पहला इशू ये था कि कौन सी लैंग्वेज जो होगी वो लैंग्वेज बनेगी देश हमारे भारत की, और दूसरा इशू ये था कि भैया यहाँ पे जो है वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे अलग-अलग स्टेट्स को कैसे किया जाए, समझे। अब दोनों इश्यूज को हम ज़रा ही डीपली समझ लेते हैं। सबसे पहला इशू तो बच्चों ये ऑफिशियल लैंग्वेज को लेके कि आखिरकार सेंटर की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या होगी। तो यहाँ पे एक तो हिंदी बन गई और एक नॉन हिंदी होनी चाहिए, ठीक है, तो एक नॉन हिंदी बन गई। अब नेशनल लीडरशिप ऑलरेडी भाई ये आइडिया रख चुकी थी कि एक जो नेशनल लैंग्वेज है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखो यहाँ पे अगर हमें एक साथ हर कड़ी को जोड़ के रखना है तो कहीं ना कहीं एक ऐसी चीज़ होगी जो उन सबको जोड़े रखेगी। तो एक जो नेशनल लीडरशिप थी उसने ये बात तो कह दी थी कि देखो एक अगर यहाँ पे लीडर बन रहा है तो इसका मतलब है एक लैंग्वेज भी होगी ज़रूर, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है हमारे देश की यहाँ पे यूनिटी और को दिखाने के लिए, ठीक है। अगर अलग-अलग करेंगे तो ये होगा कि भाई इंडिया एक मल्टी लिंग्विस्टिक कंट्री हो जाएगी, है ना। तो भाई ऐसा नहीं, अलग-अलग है ठीक है, लेकिन यहाँ पे अगर एकजुट दिखाएंगे तो एक उस लैंग्वेज को होगा जो कि इंडिया को प्रेजेंट कर सके। हुआ क्या, कॉन्स्टिट्यूशनल ने भी यहाँ पे कहा कि भाई आ, कई सारी इंडियन लैंग्वेजेस हैं और ये इंडियन लैंग्वेजेस जो हैं इनको एट शेड्यूल में डाला भी गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। आप जानते हैं एट शेड्यूल के अंदर हमारे यहाँ अलग-अलग तरह की लैंग्वेजेस हैं, तो ऐसा नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन ने इग्नोर नहीं करा, लेकिन हाँ यहाँ पे एट शेड्यूल के अंदर इनको डाला। लोकल लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस जो कि कल्चर में थी, साथ में एजुकेशनल के एजुकेशनल डेवलपमेंट में थी, इसे भी काफ़ी महत्वता दी गई। ये कहा गया कि भाई ये बहुत ज़माने से चल रही है, फ्रीडम स्ट्रगल से काफ़ी ज़्यादा इनको महत्वता दी गई, पीछे नहीं छोड़ा गया कि लोकल लैंग्वेज की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, बिल्कुल इंपॉर्टेंस है। हालांकि ऑफिशियल काम के लिए ये कहा गया कि भाई देखो इतनी सारी लैंग्वेजेस एक ऑफिशियल काम के लिए करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक लैंग्वेज नहीं थी, न जाने कितनी लैंग्वेज और कितने डायलेक्ट्स में बोली जाने वाली लैंग्वेज। तो ये बात भी कहीं ना कहीं मानने वाली है कि ऑफिशियल कामों को करने के लिए एक लैंग्वेज नहीं काम आ सकती है। इसलिए यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज को यहाँ पे एक सेलेक्ट करने का इशू बहुत बड़ा हुआ और यहाँ पे सिर्फ इंग्लिश और हिंदी ही ऐसे दो ऑप्शन हमारे पास हो रहे थे जो ज़्यादातर लोगों को आते थे, ठीक है। दो ऑप्शन हमारे पास बच रहे थे, एक हमारे पास हिंदी का था, दूसरा हमारे पास इंग्लिश का था, और यही दोनों ऐसी लैंग्वेजेस थी जो ज़्यादातर मासेस को आती थी, तो ऑब्वियस सी बात है इसका रखेंगे। बट इंग्लिश ऑलरेडी रिजेक्ट कर दी गई थी जब नेशनल मूवमेंट चल रहा था, है ना, क्योंकि इंग्लिश जो है हमें यहाँ पे फॉरेन से आई हुई लैंग्वेज है, तो हमारे मन में इस इंग्लिश लैंग्वेज के लिए तो ऐसे ही इशू था, इशू हमारे मन में कड़वाहट थी, क्योंकि उस समय भाई ये ब्रिटिश राज को शो कर रही है, है ना। और ये लैंग्वेज अगर हम कहेंगे तो भाई इससे क्या है कि भाई ये लैंग्वेज यूज़ करी गई थी उस समय हमारी जनता को दबाने के लिए, हमें यहाँ पे बर्बाद करने के लिए, तो लोगों के दिलों में इंग्लिश लैंग्वेज के लिए इज्जत नहीं थी। उसके बाद एक गांधी जी ने बहुत ही खूबसूरत बात कही, वो ये कि genius of a people could not unfold nor their culture flowers in a foreign language.
खैर, हालांकि इंग्लिश जो ये लैंग्वेज थी इसे पूरे वर्ल्ड में काफ़ी रिकॉग्नाइज करा गया था और ये साइंटिफिक हो या दूसरे लिटरेचर हो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा मानी जा रही थी। लेकिन हमारे देश के लिए कहा गया कि देखिए ये हमारे देश की किसी भी इंडिजीनियस लैंग्वेज को रिप्लेस नहीं करेगी। हिंदी या हिंदुस्तानी जो कि देवनागरी स्क्रिप्ट में जो है लैंग्वेज इन देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी हुई या फिर उर्दू स्क्रिप्ट, ये जो है वक्त के साथ साथ इवॉल्व हुई हैं और ये हाइब्रिड है बहुत सारी लैंग्वेज का, जैसे कि संस्कृत, उर्दू, हिंदी और आपका पर्शियन वगैरह। तो आप जानते हैं सारी मोस्टली लैंग्वेज संस्कृत वगैरह से ही निकली हैं, तो ये हमारे यहाँ से निकली हैं और ये ठीक है, ये एक अच्छी चॉइस है, है ना। और यहाँ पे ये भी है कि भाई इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में बहुत सारे मासेस का रोल रहा है, ये जो है इन लैंग्वेजेस से काफ़ी ज़्यादा जो है वो जुड़े हुए हैं। कांग्रेस ने भी प्रमोट करा कि भाई देखो यूज़ कर, इन्हें इन्हें इस लैंग्वेजेस को यूज़ करा मैक्सिमम ज़्यादातर अपनी मीटिंग्स में। सो, उसके साथ कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट्स वगैरह भी हुई, तो इसमें भी ये काफ़ी कहा गया कि क्या भाई इंग्लिश को रिप्लेस करा जाना चाहिए और अगर करा जाना चाहिए तो कितने वक्त में करा जाना चाहिए, ये सब बातें। हुआ क्या कि ये जो पार्टीशन हुआ ना, ये जो देश अलग हुआ ना, इसने पूरी पिक्चर ही बदल के रख दी। जो लोग यहाँ पे हिंदू को हिंदी को फॉलो करते थे देवनागरी में, ये आवाज़ उठाने लगे कि भैया यहाँ पे जो हिंदुस्तानी है उर्दू स्क्रिप्ट में ये सिंबल रही है सक्सेशन का, मतलब यहाँ पे पार्टीशन का। साथ में जो आपका वोटिंग हुई थी कांग्रेस के अंदर, कांग्रेस के अंदर वोटिंग में भी ये हुआ कि हिंदी को सपोर्ट करने वाले लोग काफ़ी ज़्यादा जीत गए। खैर अब एक तो इंडिया है नहीं, नॉर्थ के लोग थे तो उसके साथ साउथ की स्टेट्स भी थी। अब साउथ की स्टेट्स ने कहा कि भाई हिंदी ये कौन सी बात होती है, हमारा इतना बड़ा इतिहास रहा है, हमारी लैंग्वेज को कोई महत्वता नहीं दी गई। साथ में इन्होंने ये भी कहा कि जब पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की बात आएगी तो जो हिंदी बोलना जानता होगा वो जीत जाएगा, वो सारे एम्प्लॉयमेंट पा लेगा और हम लोग पीछे रह जाएंगे। खैर अब किसी को नाखुश करके तो हमने कभी आगे नहीं बढ़ा, इसलिए एक कॉम्प्रोमाइज़ किया गया। कॉम्प्रोमाइज़ ये करा गया कि यहाँ पे हिंदी को धीमे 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 अडॉप्ट करा जाएगा और यहाँ पे जो टोटल ट्रांजिशन है इंग्लिश से हिंदी में, ये जो है वो होगा आपका 1965 में। ठीक है, तो अभी तक आप शांत रहिए, धीमे धीमे चीज़ें बदलेंगी। आगे सरकार ने क्या करा, सरकार ने ये कहा कि आप हिंदी का यूज़ करिए और यहाँ पे एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जो होगी वो पीरियोडिकली रिव्यू करेगी कि आखिरकार हिंदी लैंग्वेज का जो यूज़ है वो किस हद तक, कहाँ तक बढ़ा है। ये माना गया कि यहाँ पे जो है जो आपका एजुकेशन में फैली चीज़ें हैं। हिंद अगर फैलाएंगे तो हिंदी जो है वो दूर तक फैलेगी, अगर हम एजुकेशन के माध्यम से हिंदी को जो है दूर तक पहुंचाएंगे। और यहाँ पे जो लोग रो, रोकते हैं इसको कि आगे नहीं बढ़ने दो, हिंदी नहीं, हिंदी नहीं, वो यहाँ पे कम हो जाएंगे और क्योंकि उनको भी लैंग्वेज आ जाएगी। हालांकि ये यहाँ पे 1965 आ गया और ऐसा कुछ भी नहीं करा गया जो कि सोचा गया था। और आगे जो नॉन हिंदी स्पीकर्स थे वो भी बहुत सारा इरिटेट हो रखे थे। क्यों? क्योंकि भैया यहाँ पे हिंदी स्पीकर कोशिश कर रहे थे कि भाई हिंदी इनके ऊपर, इनको ऐसा लग रहा था ना कि प्यार से हमसे नहीं बदलाव हो रहा है, यहाँ पे हम पे हिंदी थोपी जा रही है। तो इस बात से साउथ वाले लोग जो नॉन हिंदी स्पीकर्स थे वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो गए थे। इन्होंने अपना एनर्जीज वेस्ट कर दी थी प्रोपेगेंडा में rather than developing meaningful literature. बहुत टाइम बर्बाद किया, कोई अच्छी चीज़ निकालने की बजाय यहाँ पे अपना टाइम वेस्ट करते रहे। Further Hindi protagonist did not make any efforts in simplifying and standardizing the language to make it suitable for masses. अब देखो हिंदी को साथ देने वाले, हिंदी की तरफ होने वाले, हिंदी को जानने वाले, इन्होंने भी कोई ऐसे कदम नहीं उठाए कि हम जिनको हिंदी नहीं आती उन तक हिंदी पहुंचाएं, उनको भी जाके हिंदी आ जाए और शांति से यहाँ पे माहौल हो जाए। इन्होंने भी कुछ नहीं कहा, पर इन्होंने क्या करा, इन्होंने क्या करा कि उसे और ज़्यादा कोशिश करी, ओ माय गॉड मेरी लैंग्वेज तो बहुत अच्छी है, है ना। ये कहा कि भाई यहाँ पे प्योरिटी लैंग्वेज की मेंटेन करती है ये वो। अभी बात सोचिए, ऐसे देश में जहाँ पे अलग-अलग लैंग्वेज है, अब वहाँ पे एक लैंग्वेज को अगर इतनी महत्वता दे दी जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है जो लैंग्वेज दूसरे मासेस बोल रहे हैं वो खिलाफ खड़े हो जाएंगे, और यही यहाँ होने लगा। अब चीज़ें यहाँ से हैं कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन थी 1956 की, है ना, उनकी रिकमेंडेशन के बाद ये बात थी कि हिंदी को धीमे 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 करके इंग्लिश को रिप्लेस करना चाहिए 1965 तक आते आते। और कई सारी जो रिकमेंडेशन रहेंगे जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की, जिसे प्रेजेंट किया गया था 1960 में, ये भी कहा गया कि ये भी हम कदम उठा रहे हैं जिससे हम यहाँ पे हिंदी को और प्रमोट करें, जैसे कि आपका इंक्लूड करके सेंट्रल हिंदी डायरेक्टरेट को, है ना, ट्रांसलेशन करके कई सारे काम का हिंदी लैंग्वेज में, लॉज वगैरह का हिंदी में और वगैरह वगैरह। अगर हम सारे काम करेंगे तो हम धीमे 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 हिंदी की तरफ आ जाएंगे। अब इससे क्या हुआ कि जो नॉन हिंदी स्पीकर्स थे, जिनको हिंदी बोलनी नहीं आती थी, उनके दिमाग में एक कीड़ा घूमा, एक सस्पिशन हुआ कि और इसी के चलते इन्होंने क्या करा कि एक ओपन ऑपोजिशन करना शुरू कर दिया, हिंदी को लेके खिलाफ खड़े हो गए। नॉन हिंदी एरियाज यहाँ पे इस बात को लेके खिलाफ खड़े हो गए कि हिंदी को हम नहीं बढ़ने देना चाहते। अब देखिए सी राजगोपालाचारी जी, सी राजगोपालाचारी जी जिन्होंने हेड की थी हिंदी प्रचारणी सभा को साउथ में, है ना, इंडिपेंडेंस से पहले, इन्होंने कहा कि हिंदी जो है, हिंदी जो है ये फॉरेन है, मतलब एक, एक बाहरी लैंग्वेज है एक तरीके से अगर हम बात करें नॉन हिंदी स्पीकिंग लोगों के लिए, as English to the protagonist of Hindi. अब यहाँ समझिए, बहुत ही बढ़िया बात कही है कि इन्होंने सी राजगोपालचारी ने बात बिल्कुल जेन्युइन कही थी, वही कहा था कि आप ऐसे थोप रहे हो हिंदी को इनके ऊपर जो नॉन हिंदी स्पीकर्स हैं, तो हिंदी लैंग्वेज इनके लिए भी तो एक फॉरेन लैंग्वेज है। जैसे हिंदी बोलने वालों के लिए इंग्लिश लैंग्वेज है, वैसे ही नॉन हिंदी बोलने वालों के लिए हिंदी लैंग्वेज एक फॉरेन लैंग्वेज है। इन्होंने बात कही। अब जो हिंदी को चाहते थे दूसरी तरफ उन्होंने सरकार को कहा कि भैया ये आप इस इशू को लेके अपना पीछे कर रहे हो, है ना। कुछ इसमें जैसे कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी और इनकी जो पार्टी थी, है ना, नाम था संयुक्ता सोशलिस्ट पार्टी, साथ में जनसंघ, इन्होंने कुछ मिलिटेंट मूवमेंट शुरू कर दिए कि आप काम करो तुरंत जो है हिंदी लगा दो, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दो हिंदी, मुझे नहीं पता, आप कदम पीछे मत हटाओ, ऐसे कैसे, हिंदी लगेगी तो लगेगी। इन्होंने शुरू कर दिया। नेहरू ने कोशिश करी, जवाहरलाल नेहरू ने कोशिश करी कि भाई देखो आ, हम यहाँ पे थोड़ा सा जो डर है नॉन हिंदी स्पीकिंग एरियाज का उन्हें थोड़ा सा कम करें, शांत करें। कैसे? इन्होंने डिक्लेयर करा parliament and over that English will continue to be used so long as Hindi people wish it and not decided by Hindi speaking people. Nehru ji ने बहुत शांति मेंटेन करने की कोशिश करी है, हमेशा चाहा है कि देश में किसी तरह शांति हो जाए, तनाव का माहौल कम हो। तो इन्होंने कहा कि पार्लियामेंट के अंदर इन्होंने कहा कि भाई देखिए कोई बात नहीं, नॉन हिंदी स्पीकर्स जब चाहें तब हिंदी को अडॉप्ट करें, जैसे उनको लगता है उस तरीके से अडॉप्ट करें। अगर उनको लगता है कि उनकी इच्छा है अडॉप्ट करने की तो वो अडॉप्ट करें। ठीक है, ये बात नॉन हिंदी स्पीकिंग लोग जो है नहीं डिसाइड, ये हिंदी स्पीकिंग लोग नहीं डिसाइड करेंगे, मतलब जो हिंदी बोलते हैं वो नहीं डिसाइड करेंगे कि हम कब जो है वो पूरे देश में हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज बना देंगे, हम थोप दें नॉन हिंदी स्पीकर्स के लिए। जब वो चाहते हैं, जिन्हें हिंदी नहीं आती, नॉन हिंदी स्पीकर्स हैं, जब वो चाहे हिंदी को अडॉप्ट करना तब करें, पर शांति से रहें, अब अलगाव हमको नहीं चाहिए। नेहरू चाहते थे कि हिंदी लैंग्वेज को अडॉप्ट कर लिया जाए ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पे, और धीमे धीमे अगर देखें, मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब डेडलाइन है कि भैया इतने वक्त के अंदर अडॉप्ट करना है, बस धीमे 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 समाज में घुल जाए और ये लैंग्वेज फिर सबको आ जाए, लिंगा फ्रैंका बन जाए हमारे यहाँ के। खैर, पार्लियामेंट ने भी यहाँ पे पास करा ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट, बड़ा ही फेमस है। 1963 में पार्लियामेंट ने पास किया इस एक्ट को। यहाँ पे जो नॉन हिंदी रीजन का जो डर है उसे हटाएं, क्योंकि इसके अंदर एक प्रोविजन थी बच्चों, प्रोविजन ये थी इस एक्ट के अंदर कि इंग्लिश जो है वो ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर काम करेगी हिंदी के साथ में, अगर भाई even beyond 1965 contrary to stipulated constitutional deadline of 1965। तो ऐसा कुछ यहाँ पे जिद नहीं है, आराम से यहाँ पे आप यूज़ करिए हिंदी जो है ऑफिशियल लैंग्वेज, उसके साथ इंग्लिश भी रहे, क्योंकि इंग्लिश में कंफर्टेबल थे, they used to know English, तो ये कहा गया। बट ये सारे कदम भी जो उठाए गए ये भी मदद नहीं कर पाए। और हुआ क्या कि नेहरू जी की डेथ हो गई इसी के एक साल के बाद 1964 में, है ना।
अब इनकी डेथ के बाद, जवाहरलाल नेहरू जी की मौत के बाद, ये पूरा जो मैटर था इस लैंग्वेज को लेके वो संभालने लगे लाल बहादुर शास्त्री जी। सही से ना संभालने की वजह से कोई चीज़ें थोड़ा सी गड़बड़ा गई बेचारे के साथ में, और यही एक वजह थी कि ये मैटर और ज़्यादा गया बढ़। अब बात ये आने लगी कि यहाँ पे जो हिंदी लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज अब एक ऑल्टरनेटिव लैंग्वेज के तौर पे भी रहेगी upsc के एग्जाम में। और इतनी बड़ी बात जैसी अनाउंस हुई तो जो नॉन हिंदी स्पीकर्स थे वो डर गए। उन्होंने कहा कि अरे इससे तो जो हिंदी बोलने वाले लोग हैं उनके लिए तो एक एडवांटेज हो जाएगा। खैर अब जैसे यहाँ पे 26 जनवरी आई, ठीक है, एज 26 जनवरी अप्रोच नियर, जैसे जैसे 26 जनवरी पास आने लगी, यहाँ माहौल और ज़्यादा टेंशन वाला बनने लगा। काफ़ी ज़्यादा एंटी हिंदी मूवमेंट चलने लगे। बहुत ही स्पेशली बात करें तो तमिलनाडु में, ठीक है, सा-, साउथ की मैंने बात करी ना, तो साउथ में ही बहुत ज़्यादा बवाल था, तमिलनाडु में खासकर डीएमके ने कहा कि 26 जनवरी जो है वो डे ऑफ मॉर्निंग बना दो, तो आप समझ रहे हैं, डे ऑफ मॉर्निंग बना दो। तो भैया ये सब यहाँ पे होने लगा और इससे ये भी डर था कि देश और अलग हो जाएगा। स्टूडेंट के ग्रुप्स वगैरह है ना, बहुत सारे जो है वो स्टूडेंट्स वगैरह एक साथ आए, उन्होंने बवाल करना शुरू करा और भाई इससे क्या होने लगा, धीमे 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 ये और बढ़ा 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 और होने लग गया प्रोटेस्ट, होने लग गया बवाल। अब चार students even, uh, self immolated and two cabinet minister ने रिजाइन कर दिया, दो कैबिनेट मिनिस्टर ने रिजाइन भी कर दिया। इंदिरा गांधी जो है वो मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन थी, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग थी उस समय, है ना, और ये भागी, ये भाग के गई भाई मद्रास। इतने बवाल होने के बाद भी ये मद्रास गई और ये कहा एजिटेटर्स को वहां पे करा कि देखो शांति बनाए रखो, हम एक अच्छी सी डील करेंगे, हम सही से करेंगे। हुआ कि जब इंदिरा गांधी यहाँ पे प्रधानमंत्री बनी, जो बात कुछ 1966 की है, तो इससे जो साउथ के स्टेट्स थी वो थोड़ा शांत हुई, रीअश्योर हुई कि ठीक है अब चीज़ें अमेंड करी जाएंगी, जो हमारा लैंग्वेज ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट है 1963 का, उसे अमेंड करा जाएगा और उनकी ज़रूरतों के हिसाब से होगा। खैर उसे अमेंड भी किया गया और अमेंड उनकी ज़रूरतों के हिसाब से ही करा गया कि भाई जब तक के लिए आप चाहते हैं इंग्लिश का यूज़ करना, ये नॉन हिंदी एरियाज वाले जो लोग हैं वो आराम से कर सकते हैं। उसके साथ upsc का एग्जाम में भी एक दिक्कत थी ना कि ऑल्टरनेटिव के तौर पे हिंदी को यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे इस एक्ट को अमेंड करके एक प्रोविजन डाली गई कि अब प्रोविंशियल लैंग्वेज को भी, वहाँ की जो प्रोविंशियल लैंग्वेज है, स्टेट की लैंग्वेज है, उस प्रोविंस की लैंग्वेज है, उसको भी upsc में यहाँ पे लिया जाएगा, ये भी प्रोविजन डाली गई। ठीक है, अब इसी के साथ यहाँ पे देखो एक थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला निकल के आता है। थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला क्या है जानते हैं? इसके हिसाब से ये है कि जो आपके नॉन हिंदी एरिया है, नॉन हिंदी एरिया के स्टूडेंट हैं, उनको यहाँ पे हिंदी को लर्न करना पड़ेगा, उसके साथ इंग्लिश को लर्न करना पड़ेगा और साथ में जो उनकी खुद की एक वर्नाकुलर लैंग्वेज है जो वो बोलते हैं उसके लिए उनको भी करना पड़ेगा। तो कंपलसरी लर्न किसको करना पड़ रहा है? हिंदी को, अपार्ट फ्रॉम इंग्लिश। तो यहाँ पे हिंदी को ये सारे के सारे लर्न कर लेंगे। इसी तरह से जो हिंदी बोलने वाले लोग हैं इन्हें यहाँ पे एक नॉन हिंदी लैंग्वेज भी सीखनी पड़ेगी।
ठीक है, तो हुआ क्या, 1967 के बाद से ही बात हो गई बच्चों कि अब जो लैंग्वेज थी अब कोई रोड़ा नहीं बनी। इन्होंने काफ़ी लैंग्वेज ने इसने मदद करा कि हमारे सारे देश को एक साथ करने में। दोनों ही आप जानते हैं कि हिं-, हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, दोनों इतना ज़्यादा उभर के इसीलिए आई हैं, इतने सारे फैक्टर्स हैं। इवन सरकार ने भी काफ़ी ज़्यादा कदम उठाए कि भाई हिंदी को प्रमोट करा जाए ताकि हमें कुछ अच्छे रिजल्ट्स आखिरी में मिल सकें। तो भाई ये हो गया हमारा यहाँ पे लेक्चर, ये कंप्लीट। सेवेंथ लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए if you like the video please like the video, share it with your friends, subscribe your channel sirf IAS, and if you want to follow me on any other social media platform, link is in the description. You can watch these videos on Facebook also, just like the page sirf IAS and watch these videos there. Along with this, if you want to follow us on Instagram, we put one daily question as a reel, you will definitely enjoy. And if you want to join our membership and enjoy the various perks, just press the join button and enjoy the various perks and badges. Thank you so much for discussion. Have a wonderful day and take care.